Hello everyone, how are you? कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, वेल होंगे। दोस्तों, हर दिन की भांति आप फिर मैं आज आप सब लोगों से रूबरू होने आया हूँ। बेसिकली मैं हर दिन कोई एक न्यू टॉपिक पर टॉक करता हूँ और वो टॉपिक मोटिवेशन से जुड़ा होता है, एनर्जेटिक होता है। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है जिसका नाम मैं आपको बता रहा हूँ, स्थिरता और संतुलन। मतलब अपने ज़िंदगी के बारे में मैं थोड़ा सा बता रहा हूँ कि अपने ज़िंदगी में अस्थिरता कैसे रखना है, अपने ज़िंदगी को संतुलन कैसे बनाए रखना है, उस पर मैं चर्चा कर रहा हूँ, जो कि मैं सब ये सारी चीज़ें आप लोगों से ही मैंने सीखा है। तो कहावत है, कीचड़ युक्त पानी जब स्थिर हो जाता है तो उसमें घुली मिट्टी नीचे बैठ जाती है और स्वच्छ पानी ऊपर तैरने लगता है। उदग्नि मन को स्थिर करने पर भी यही होता है। सकारात्मक उपयोगी विचार प्रभावी होकर पूर्णता को प्राप्त होते हैं और जीवन को एक सार्थक गति मिलती है। वैसे तो अधिकांश कार्य हमारा शरीर करता है, लेकिन उसे चलता है हमारा मस्तिष्क, और मस्तिष्क का चला मस्तिष्क को चलाने वाला है हमारा मन। मन की उचित गति के अभाव में न तो मस्तिष्क ही सही कार्य करेगा और न ही शरीर। इसलिए शरीर को सही गति प्रदान करने के लिए मन पर नियंत्रण और उसे सकारात्मक प्रदान करना अनिवार्य है। शरीर और मन की गति में अंतर ही ही वास्तव में सभी समस्याओं का मूल है। रेलगाड़ी के डब्बे तभी गंतव्य तक पहुँच पाते हैं जब वे इंजन के साथ साथ चलते हैं। इसलिए इंजन और डब्बों डिब्बों में सुसंगति आवश्यक है। इसी प्रकार शरीर और मन में भी संतुलन और लयात्म लयात्मक अनिवार्य है। मन भागा जा रहा है किंतु शरीर उसका साथ नहीं दे पा रहा है, तो समस्या आएगी ही। इंजन भागा जा रहा है मगर उसकी गति अपनी तेज़ है कि डिब्बे उछल रहे हैं। उनके पटरी से उतरने की अवस्था आने वाली है, उनके बीच की कड़ी टूटने वाली है। ऐसी स्थिति में इंजन की गति को नियंत्रित करना एक प्रकार से इंजन और डिब्बों के बीच की कड़ी को टूटने से बचाना है। क्या तेज़ी से दौड़ते इंजन वाली गाड़ी में बैठे यात्रा सुरक्षित होंगे? शायद नहीं। इसलिए इंजन तथा इंजन रूपी मन दोनों की गति पर नियंत्रण ज़रूरी है। जीवन में भाग दौड़ का उद्देश्य ही आनंद की प्राप्ति है, परंतु हम जितनी भाग दौड़ करते हैं उतने ही आनंद से दूर चले जाते हैं। आनंद प्राप्ति के लिए जीवन की गति तथा विचारों की प्रवाह को नियंत्रित कर उन्हें संतुलित करना ज़रूरी है। यही आध्यात्मिकता हमें सहज होना सिखाती है। हम सहज होकर ही अपने वास्तविक स्व अर्थात चेतना से जुड़ते हैं। यही वास्तविक आनंद अथवा परमानंद है। दोस्तों, आज मैं जिस टॉपिक पर टॉक किया हूँ, मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप लोगों के टॉपिक बहुत ही अच्छा लगेगा। और एक बार प्लीज़ बी कंसंट्रेशन, मतलब कंसंट्रेट होकर इस टॉपिक को सुनिएगा आप, जिससे आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी कि हमें अपने जीवन में संतुलन कैसे बनाए रखना है। आ, दोस्तों, ये ये सारी चीज़ें मैं आप सब लोगों से ही सीखता हूँ, तो माफ़ कीजिएगा यदि हमसे कोई गलतियाँ हो इस टॉपिक के अंदर, तो हमें ज़रूर आप लोग माफ़ करेंगे, मुझे पूर्ण विश्वास है, और सुनेंगे ज़रूर। ये मेरा यूट्यूब चैनल है, जो प्लीज़ एक बार इसको लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाद बाकी दोस्तों, आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। लव you all. जय हिंद, जय भारत।